राजस्थान में कहने को तो BJP पूर्ण बहुमत से सरकार बनाने जा रही है, किंतु अभी तक केंद्रीय नेतृत्व ने सीएम फेस की घोषणा नहीं की है। ऐसे में कांग्रेस लगातार सीएम फेस को लेकर BJP पर हमलावर हो रही है। दोनों पार्टियों के नेताओं द्वारा एक दूसरे पर बयानों का दौर अनवरत जारी है। पिछले दिनों पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने एक बयान में कहा था कि BJP सात दिनों से अभी तक सीएम को लेकर ही असमंजस की स्थिति में है। ऐसे में BJP द्वारा सरकार बनाने के बाद जनता को कैसे संतुष्ट करेगी। इसी बयान को लेकर पूर्व मंत्री वासुदेव देवनानी ने कहा था कि गहलोत पहले अपने गिरेबान में झांके। इसी बीच vasundhara raje द्वारा दिल्ली जाना खासा सुर्खियों में रहा। सबसे खास बात यह है कि जैसे ही वसुंधरा दिल्ली से वापस जयपुर पहुंची तो उनसे मिलने विधायकों के उनके घर पर तांता लग गया। इसी बीच वसुंधरा को कांग्रेस से मुख्यमंत्री चेहरा बनने को लेकर सोशल मीडिया पर लगातार चर्चाएं चल रही है। राजस्थान में क्या होगा बड़ा उलटफेर? BJP में सीएम फेस को लेकर जयपुर से लेकर दिल्ली तक बैठकों का दौर चल रहा है। उसमें राजे सीएम पद के लिए या यूं कहिए सीएम बनने के लिए पूरी जोर आजमाइश लगाए हुए है। अन्य नेताओं की तुलना में सबसे ज्यादा प्रबल दावेदार भी वही है और सीएम पद की दौड़ में सबसे आगे भी है। राजस्थान में शक्ति प्रदर्शन के बाद वसुंधरा ने दिल्ली कूच किया। चुनाव में भी जब राजस्थान में चुनावी माहौल था और दोनों प्रमुख पार्टियां अपने अपने पार्टियों के प्रचार प्रसार में लगी हुई थी, उस समय भी vasundhara raje हमेशा चर्चा का विषय बनी रही। वही दिल्ली में बैठी रही। वसुंधरा ने दिल्ली में बैठे बैठे jp नड्डा और अमित शाह से मुलाकात भी की। लेकिन इसी बीच राजस्थान में एक बड़ा उलटफेर देखने को मिला। बाबा बालकनाथ जो सीएम फेस के लिए बहुत चर्चा में थे, उन्होंने सोशल मीडिया के Twitter प्लेटफॉर्म के जरिए अपने आप को दूर कर लिया है। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि मैं अभी बच्चा हूं, प्रधानमंत्री मोदी के सानिध्य में मुझे बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। ऐसे में उनके ट्वीट ने सियासी बाजार में और सरगर्मियां बढ़ा दी है। बाबा बालकनाथ के बाद राजे ही एक प्रबल और मजबूत दावेदार दिखाई दे रही है। अब इसमें देखने वाली बात यह होगी कि केंद्रीय नेतृत्व सीएम फेस को लेकर किसे नियुक्त करता है। vasundhara raje लगातार अपने समर्थक विधायकों के साथ मिलकर समर्थन जुटाने में लगी है। बताया जा रहा है कि vasundhara raje ने अभी तक साठ से अधिक विधायकों से बातचीत कर समर्थन हासिल कर लिया है और समर्थक विधायक वसुंधरा राजे सिंधिया को समर्थन देने और मुख्यमंत्री बनाने की भी मांग कर रहे हैं। इसी बीच सियासी बाजारों में चर्चा है कि यदि वसुंधरा राजे भाजपा की तरफ से मुख्यमंत्री नहीं बनाई जाती है तो वो कांग्रेस की तरफ रुख कर सकती है, जहां पर उनको अशोक गहलोत के बाद मुख्यमंत्री बनने का मौका मिल सकता है। ये बात कहां तक सही है, इसलिए इस बात की पुष्टि नगरी मीडिया नहीं करता है।
लेकिन जो सोशल मीडिया पर चर्चाएं हैं उनके आधार पर हम आपको बता रहे हैं। सोशल मीडिया के Twitter प्लेटफॉर्म पर इंडिया गठबंधन के एक यूजर ने लिखा कि कांग्रेस के समर्थन वसुंधरा भी बन सकती है मुख्यमंत्री। कुछ सूत्रों से खबर चर्चा लगातार जारी है। एक यूजर ने लिखा कि राजस्थान की मुख्यमंत्री राजे ही बनेगी, चाहे वो कांग्रेस के समर्थन से भले ही बने, उनके अलावा और कोई बनेगा तो राजनीतिक इलाकों में हलचल मच जाएगी। बेशक vasundhara raje जयपुर में अपना शक्ति प्रदर्शन दिखा रही है, लेकिन ये नहीं चाहती कि उनके इस शक्ति प्रदर्शन को बगावत के रूप में देखा जाए। आपको बता दें कि vasundhara raje के अलावा और भी कई ऐसे चेहरे हैं जो कि सीएम की रेस में वसुंधरा से आगे चल रहे हैं। इनमें दिया कुमारी, ओम माथुर, कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़, ओम बिरला, अश्विनी वैष्णव के नाम भी कहीं ना कहीं चर्चा में है। आपको बता दें कि पीएम मोदी अपने चौंकाने वाले रवैये से कभी भी जनता को चुका सकते हैं। वह संगठन के पदाधिकारी या सांसद या वसुंधरा को भी सीएम चेहरा घोषित कर सकते हैं। हाल फिलहाल अब देखने वाली बात यह होगी कि BJP का केंद्रीय नेतृत्व कब तक राजे को राजस्थान का सीएम नियुक्त करता है या फिर कोई नया चेहरा मैदान में उतारता है। आपकी क्या राय है इस पर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी तरह की राजनीति से जुड़ी खबरों को देखने के लिए लगातार आप बने रहिए नगरी मीडिया के साथ।